भारते वायू सेना की ताकत बढ़ाने के लिए राफेल आने वाला है जी हाँ अब राफेल को लेकर भारत और फ्रांस की जील अंतिम चरण में पहुँच कई है दोनों देशों के बीच वित्ते मामले को लेकर जो मदफेद थे उन्हें दूर कर लिया गया है एक ऐसा फाइटर प्लेंड जिसने सीरिया सेलेकर इडाक तक IFST कमर तोड़ दी एक ऐसा फाईटर प्लेंड जिसने उड़ा रख है चीन और पाकिस्तान की नीद दुनिया का पावरफल फाइटर प्लेंड अब भारती वायू सेना के बेड़े का हिस्सा होने चा रहा है भारत फ्रांस से खरीद रहा है 36 राफिल विमान फ्रांस के साथ भारत की राफिल डील लगबग पूरी हो चुकी है वैसे साल 2007 से भारत फ्रांस के लडाकों विमान खरीदने की तैयारी कर रहा है लेकिन सौदा किसी ना किसी कारण से अटका रहा पिछले साल प्रधान मंत्री नरिन मोदी ने फ्रांस की यात्रा के दोरान एलान किया कि भारत फ्रांस से सीधे 36 फाइटर जेट्स खरीदेगा प्रधान मंत्री की फ्रांस में घोशना के बावजूद नई डील में कई रुकावटी थी पहली थी कीमत और दूसरा था आफसेट क्लास फ्रांस ने सौधे की कीमत करीब 65,000 करोड रुपए चाहता था 30 प्रतिशत आफसेट क्लास चाहता था फ्रांस लेकिन दक्षा मंत्री मनोहर पर रिकर सौधे की कीमत कम करना चाहते थे अब आपको बताते हैं की राफेल डील भारत के लिए जरूरी क्यों है और आखर क्या है राफेल की खूपिया जमीन से लेकर आसमान तक चूख हमला करने में मास्टर है राफेल ऐसमें भारती वाई उसेना के बेड़े में राफेल की एंट्रीक कितनी जरूरी है ये आप इसकी ताकत से समझ सकते हैं रेंज के मामले में सबसे आधुनिक है राफेल राफेल एक बार में 3700 उडान भर सकता है राफेल बर्मोस जैसी छे सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ने जाने में सक्षम राफेल पाँचवी पीडी का विमान है जो मिग और सुखोई से ज़ादा एडवांस है बहत कम उचाई पर उडान के साथ मिसाइल दागने की शमता 5000 किलोग्राम वजनी बम मिसाइल धोने में सक्षम साफ है कि अमेरिका और चीन की बढ़ती ताकत को देखते हुए राफेल को भारतिय वायू सेना के बेडे में शामिल करना जरूरी था और अब राफेल के आने से भारत की शक्ती भी बढ़ना तय है देखते रही डिबी लाइव